ये मोबाइल लोन एप्लीकेशन अगर कोई व्यक्ति यहाँ से किसी प्रकार का कोई लोन लेना चाहता है, उसको कम से कम पाँच हज़ार का लोन देगी और अधिकतम लोन देगी पचास हज़ार का। अगर समय अवधि की यहाँ पर बात की जाए तो इक्यानवे दिन से लेकर के एक सौ बीस दिन का ये बता रही है समय देगी। अगर बात की जाए यहाँ पर इंटरेस्ट रेट की तो अट्ठारह पॉइंट छब्बीस परसेंट तक का आपको इंटरेस्ट रेट यहाँ पर पे करना पड़ सकता है पर एनम। अगर डॉक्यूमेंट्स की बात की जाए, व्यक्ति का पैन कार्ड, व्यक्ति का आधार कार्ड और केवल एक सेल्फी रिक्वायर्ड है। किसी प्रकार का आपको कोई बैंक स्टेटमेंट नहीं देना है, किसी प्रकार का कोई आपको सैलरी स्लिप नहीं देना है, किसी प्रकार का आपको कोई इनकम प्रूफ नहीं देना है। विदाउट इनकम प्रूफ ये आपको ऋण प्रदान कराएगी और जीरो सिबिल भी है। अगर आपका सिबिल स्कोर भी बेहतर नहीं है तब भी ये आपको लोन प्रदान कराएगी। ये मेरा कहना नहीं है, ये इस एप्लीकेशन का कहना है। अभी मैं आपको इसकी प्रॉपर डिटेल दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये अपने आप को बोल रही है कि ये किसी एन बी एफ सी से जुड़ कर के काम करती है, ये खुद में कोई एन बी एफ सी नहीं है, तो यहाँ पर काफ़ी दिक्कत वाली बात है। और जब ये एन बी एफ सी से जुड़ कर के ये काम करती है तो प्रॉपर तरीके से ये एक कंपनी होनी चाहिए, कुछ होना चाहिए इसका, लेकिन ये ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। अगर ईमेल एड्रेस भी देखा जाए तो अनप्रोफेशनल है और रेडिट पर इन्होंने ईमेल एड्रेस बना रखा है, ठीक है। और अगर आप बात करेंगे इसकी यहाँ पर रेटिंग वगैरह की तो 4.7 की इसको रेटिंग मिली हुई है। स्टार्टिंग के रिव्यू की अगर बात की जाए तो पहले व्यक्ति ने बिल्कुल ठीक नहीं कहा है, दूसरे व्यक्ति ने भी ठीक नहीं कहा है, लेकिन थर्ड नंबर के व्यक्ति ने इसके बारे में एकदम परफेक्ट कहा है, कोई इशू नहीं बताया है। अगर बात की जाए यहाँ पर इस एप्लीकेशन के पॉजिटिव रिव्यू की, तो देखिए पॉजिटिव रिव्यू देने वाले जो व्यक्ति हैं वो कुछ कुछ अजीब टाइप के ही हैं। तो अब बताइए इनके पॉजिटिव रिव्यूज़ पर हम कैसे ट्रस्ट कर लें, क्योंकि देखिए ये तो नाम अनदर कंट्री के लग रहे हैं, जैसे कि मानो किसी और ही कंट्री के हों, इंडिया जैसे लोगों के तो नाम ऐसे नहीं होते हैं। एक दो नाम है इंडिया इंडिया से जो इसको रिव्यू दे रहे हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं है। अब इन बातों पर ध्यान दिया जाए तो देखिए काफ़ी दिक्कत लग रही है मुझे तो, बाकी आपको जैसा उचित लगे। और अगर क्रिटिकल सेक्शन की आप बात करेंगे तो यहाँ पर क्रिटिकल सेक्शन में भी लोगों ने कहा है ये एप्लीकेशन फेक है, फ्रॉड है। एक व्यक्ति ने तो ये भी कहा सिर्फ और सिर्फ मुझे 30 सेकंड के अंदर यहाँ से लोन मिल गया, ठीक है। कितना मिला? हज़ार दो हज़ार। पेमेंट करने में देरी की थी, उसको हरास किया गया, उसको डराया गया, उसको धमकाया गया, उसको प्रताड़ित किया गया। ये इशू इस एप्लीकेशन से हो रहे हैं। आपको PAN card plus Aadhaar card पर लोन तो मिल जाएगा, लेकिन हज़ार दो हज़ार का। आपके माइंड में एक क्वेश्चन आया होगा ये एप्लीकेशन फेक है या रियल है। देखिए अगर बात की जाए यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन के आधार पर, तो देखिए ये खुद ब खुद कोई एन बी एफ सी नहीं है जैसे खुद ही टाइप कर रही है, ठीक है, लोन दे रही है सात दिन या पंद्रह दिन के लिए, तो क्या है ये फेक ही है भाई। जो वादा कर रही है अबाउट सेक्शन में उसके आधार पर लोन नहीं दे रही है, तो इसको फेक कहेंगे। अब आप कहेंगे कि भाई लोन तो दे रही है, फेक क्यों है? फेक इसलिए है क्योंकि इसके पास में खुद के कोई लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं है, ये व्यक्ति के सिविल वगैरह में अपडेट नहीं कर पाएगी और अगर अपडेट करती है तो जेन्युइन है। पर जहाँ तक मुझे जानकारी है, जो मेरा व्यक्तिगत अनुभव है, ये एप्लीकेशन फर्जी और फेक है। ये सिर्फ और सिर्फ व्यक्ति को हज़ार दो हज़ार का लोन दे करके उनसे हैवी वसूली करती है और उन्हें ब्लैकमेल भी करती है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि देखिए व्यक्ति से सारी परमिशन इसने ली है। भाई ये लोन देने का काम कर रही है, कॉन्टैक्ट की परमिशन, कैमरे की परमिशन, लोकेशन की परमिशन, क्या ज़रूरत है लेने की। अगर आप भी fast approval loan app की तलाश में हैं तो इस फर्जी एप्लीकेशन से बच के रहें। ये एप्लीकेशन एक नंबर की फ्रॉड है जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ। आपको क्या लगता है आप मुझे Comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर बात करेंगे इस एप्लीकेशन के नाम की तो देखिए इस एप्लीकेशन का नाम है स्मार्ट लैंड ऑनलाइन लोन। अगर आप इसके डाउनलोड की बात करोगे तो दस हज़ार प्लस इसके अब तक डाउनलोड हो चुके हैं। टोटल रिव्यू की अगर आप बात करोगे तो लगभग इस एप्लीकेशन के अब तक पाँच सौ अट्ठावन के आसपास रिव्यू हो चुके हैं जब मैं इस वीडियो को क्रिएट कर रहा हूँ। अब देखिए इसका यूज़र इंटरफेस कुछ इस प्रकार से है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये इसका यूज़र इंटरफेस है एप्लीकेशन का, ठीक। तो आप सोच लीजिएगा, अगर आप फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट बनाकर लोन लेना चाहते हैं तो मैं तो बिल्कुल भी इस चीज़ के लिए प्रोत्साहित नहीं करूँगा आपको, लेकिन आप स्वतंत्र हैं, जैसा आपको उचित लगे आप ऐसा करें, क्योंकि देखिए आपके डॉक्यूमेंट्स भी होते हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स का भी मिसयूज किया जा सकता है। मे बी हो सकता है कि जो व्यक्ति इनसे परेशान है फेक डॉक्यूमेंट्स बनाकर लोन वगैरह ले लें, तो देखिए वो आपका व्यक्तिगत फैसला हो सकता है। लेकिन मैं तो यही कहूँगा कि ऐसी एप्लीकेशंस की आप इमीडिएट बेसिस पर cyber crime dot G O V dot I N पर कंप्लेन करें और ऐसी एप्लीकेशन के चक्कर में कोई व्यक्ति ना फंसे। मेरा उद्देश्य इस वीडियो को बनाने का सिर्फ यही है। अगर आप भी new loan app 2023 today तलाश में हैं तो आप ऐसी एप्लीकेशन से बच के रहें। पैन कार्ड, आधार कार्ड पर लोन देने का दावा करने वाली ये एप्लीकेशन, पचास हज़ार रुपये तक का लोन देने वाली एप्लीकेशन पूरे तरीके से फ्रॉड होती है। यही था इस एप्लीकेशन का कंप्लीट रिव्यू। अब आप पूछेंगे क्या ये फेक है या रियल है? बिल्कुल ये एप्लीकेशन फेक एंड फ्रॉड है। दोबारा बोल देता हूँ, यही इसका डिटेल में रिव्यू था। अगर और किसी एप्लीकेशन के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, आप हमें ईमेल करें, आप हमें ट्वीट करें, आप हमें आ, हमारे सभी सोशल मीडिया अकाउंट्स पर मैसेज करके बता सकते हैं। हम पूरे तरीके से उस एप्लीकेशन पर वीडियो लेकर के आएंगे, पूरी तरीके से तहकीकात करेंगे। और कोई व्यक्ति अगर इससे लोन ले चुका है तो इसका पेमेंट ना करे, अगर सिविल में अपडेट नहीं कर रहा है तो वैसे करेगा ही नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। और गाइज मैंने अपने सभी सोशल मीडिया अकाउंट के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। आप मेरे सभी सोशल मीडिया अकाउंट पर मुझे जरूर फॉलो कीजिएगा। और मेरा एक टेलीग्राम पर भी चैनल है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मिलेगा मिलेगा, साथ ही वीडियो के पिन Comment सेक्शन में मिल जाएगा। आप मेरे telegram channel पर भी मुझे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है आप इस वीडियो को लाइक करके जाएं, पसंद नहीं आई है वीडियो को आप डिसलाइक करके जाएं। किसी प्रकार का कोई सुझाव देना चाहते हैं ईमेल और Comment के जरिए और Twitter के जरिए आप हमें सुझाव दे सकते हैं। हम फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।